Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and the your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है वो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है। देखिए गाइस, बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस ये आ रहे थे कि क्या हम अपने डॉग को raw chicken दे सकते हैं या नहीं दे सकते। तो गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि रॉ फूड हम अपने डॉग को दे सकते हैं या नहीं दे सकते, उनके क्या बेनिफिट्स होने वाले हैं, क्या नुकसान होने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को आप एंड तक देखना और ऑब्जर्व करना जो भी पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस सबसे पहले हम बात करेंगे कि रो जो चिकन होता है, यानी बेसिकली स्क्रीन के ऊपर भी आपको दिख रहा होगा फोटोग्राफ में, वो हमें अपने डॉग को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो गाइस इसका आंसर है नहीं, आपको अपने डॉग को बिल्कुल भी raw chicken नहीं देना। इसके कुछ डिसएडवांटेजेस है वो मैं आपको अभी एक्सप्लेन कर देता हूं। तो गाइस इन पॉइंट्स को आपको ध्यान से सुनना है और ऑब्जर्व करना है ताकि आपका डॉग किसी ऐसी गंभीर समस्या में ना पड़े। तो गाइस पॉइंट नंबर फर्स्ट ये कहता है कि अगर आप अपने डॉग को raw chicken पे रख रहे हो तो आपके डॉग की बॉडी के अंदर जो फाइबर जो कंटेंट होता है बहुत ही कम हो जाएगा और जो आपके डॉग को फाइबर कंटेंट चाहिए वो आपके डॉग को प्रॉपर अमाउंट में नहीं मिल पाएगा, जिसकी वजह से आपका जो डॉग है माल न्यूट्रिशन का शिकार हो सकता है, यानी उसकी बॉडी में किसी भी तरह के न्यूट्रिएंट्स की कमी हो सकती है और आपका जो डॉग है हेल्दी नहीं रहेगा। तो गाइस फर्स्ट पॉइंट तो ये है, आपको अपने डॉग को रॉ फूड बिल्कुल, raw chicken बिल्कुल नहीं देना है, बिकॉज उसके अंदर फाइबर कंटेंट बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं होता, जो एक रिस्कफुल प्रूफ हुआ है। सेकंड आता है गाइज, अगर आप डायरेक्टली अपने डॉग को इस चिकन के ऊपर रख रहे हो जो कि रो है, तो गाइस उससे क्या होगा, आपका डॉग माल न्यूट्रिशन से भी सफ़र कर सकता है, यानी बेसिकली जिसमें हम बोल सकते हैं कि डेफिशिएंसी ऑफ न्यूट्रिएंट्स अगर आपके डॉग की बॉडी में हो रही है तो इसी वजह से हो रही है। बिकॉज गाइस अकेला जो चिकन है वो एकमात्र ऐसा साधन नहीं है जिसकी वजह से आपके डॉग की बॉडी के अंदर सभी न्यूट्रिएंट्स की अवेलेबिलिटी हो जाए। तो गाइस ये एक इसका ड्रॉबैक है या बेसिकली जिसको हम लिमिटेशन या हम डिसएडवांटेज भी बोल सकते हैं। तो गाइस एक पॉइंट और आता है, अगर आप अपने डॉग को raw chicken दे रहे हो तो गाइस एक एंटीबैक्टीरियल रेजिस्टेंट होता है, यानी बेसिकली जो एंटीबायोटिक होती है, अगर आप अपने डॉग को किसी भी तरह की एंटीबायोटिकल जो थेरेपी अपने वेट से दिलवा रहे हो और आपका डॉग ठीक नहीं हो पा रहा, तो गाइस इसकी वजह से ये सिचुएशन हो सकती है। तो वो सिचुएशन कैसे डेवलप होती है, बिकॉज गाइस कुछ बैक्टीरिया हमारे डॉग के इंटेस्टाइन में अवेलेबल होते हैं। अगर आप अपने डॉग को raw chicken दे रहे हो तो गाइस उसकी वजह से क्या होते हैं, वो जो बैक्टीरिया होते हैं एंटीबायोटिक एक रेजिस्टेंट यानी बेसिकली जिसको हम प्रतिरोधकता जो क्षमता होती है उसको डेवलप कर देंगे, जिसकी वजह से एंटीबायोटिक का जो भी जो इफेक्ट होता है वो आपके डॉग के ऊपर नहीं होगा। और आगे जो चल के जो मेन जो पॉइंट आता है, तो गाइस जब आप अपने डॉग को raw chicken दे रहे हो तो गाइस आपके डॉग को एक हैबिट लग जाएगी चिकन खाने की। अगर आप दूसरा कोई फूड दोगे आपका डॉग बिल्कुल भी नहीं खाएगा। और गाइस एक पॉइंट है, अगर आप raw chicken दे रहे हो तो आपके डॉग के अंदर जितनी भी जो एग्रेसिवनेस होती है बेसिकली उसका रीज़न यही होता है कि आपके डॉग को रेगुलर मांस मिल रहा है, यानी बिल्कुल रो मिल रहा है, बॉइल्ड भी नहीं है वो। तो गाइस इसकी वजह से आपका डॉग एग्रेसिव भी हो सकता है, आपकी फैमिली को खतरा हो सकता है, जो आपके घर में अगर छोटे छोटे बच्चे हैं उनको भी खतरा हो सकता है। एक होता है गाइस जो मेन इंपॉर्टेंट है, आपका डॉग सिंपल इंडाइजेशन नाम की सिचुएशन से सफ़र कर सकता है। हमने सिंपल इंडाइजेशन के ऊपर वीडियो बनाई हुई है, आप हमारे चैनल पे उसको ज़रूर वॉच कर सकते हो। तो गाइस सेकंड जो आता है, आपके डॉग को डायरिया हो सकता है, बेसिकली जिसको हम लूज मोशन या लूज स्टूल बोलते हैं। तो गाइस इस पॉइंट के अंदर मैं एडिशनली स्टार पॉइंट आपको ये बता रहा हूँ गाइस, आपको raw chicken puppy को बिल्कुल भी नहीं देना है। लार्ज में कई बार चलता है, सॉरी यानी जो बड़े जो एनिमल होते हैं, लाइक जो हमारे जो जो हाई हाई ब्रीड होती है या बेसिकली जो हैवी ब्रीड होती है जिनकी हाइट अच्छी होती है, उनके लिए हम कहीं ना कहीं कच्चा दे देते हैं। बट गाइज आपको उनमें भी रेगुलरिटी नहीं मेंटेन करके रखनी है, ठीक है, पपीज़ के साथ साथ उसमें भी आपको ध्यान में रखना है। तो गाइज एक पॉइंट आता है न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी। तो गाइज न्यूट्रिशन की कमी हो जाएगी because guys अकेला चिकन ही एकमात्र ऐसा साधन नहीं है, चिकन का जो मीट होता है वो ऐसा एकमात्र साधन नहीं है जिसकी वजह से आपके डॉग की बॉडी के अंदर न्यूट्रिएंट्स की पूर्ति हो जाए। एक होता है गाइस आपके डॉग को इन्फेक्शन हो सकता है, किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो सकता है। बेसिकली जो जीआई ट्रैक्ट यानी जिस जिसको हम गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट बोलते हैं, उससे रिलेटेड किसी भी तरह का इन्फेक्शन आपके डॉग को हो सकता है। बहुत सारे केसेस आते हैं, तब हम जब उनकी हिस्ट्री लेते हैं तब हमें पता चलता है कि आपके रो फूड देने की वजह से, raw chicken देने की वजह से ऐसा हुआ है, तो उनका एक प्रॉपर वे में, प्रॉपर अमाउंट में एक ट्रीटमेंट किया जाता है। तो गाइस आगे जो आता है मेन एक बिग एक इश्यू है, अगर आप raw chicken दोगे तो raw chicken के अंदर बोन्स तो होती हैं, भले ही वो छोटी ही क्यों ना हो या बड़ी ही क्यों ना हो, वो क्या करती है गाइस आपके डॉग की इंटेस्टाइन को परफोरेट कर देती है, यानी बेसिकली उनके अंदर चुभती है। हम देसी लैंग्वेज में अगर बोले तो एक चुभन सी महसूस होती है आपके डॉग को, वो काफ़ी ज़्यादा आपके डॉग के इंटेस्टाइन को परफोरेट कर देगी, यानी उसके अंदर चुभ भी सकती है। अगर गाइज कुछ बोन्स ऐसी होती हैं जो इजीली डाइजेस्ट नहीं होती, या बेसिकली जिसको हम बोलते हैं ना कि ये ये जो बोन हमने खाई है अंदर जाके घुल जाएगी, कुछ बोन ऐसी होती हैं नहीं घुल पाती, तो गाइज वो एक पेन क्रिएट कर देती है बेसिकली, जिसको हम एब्डोमिनल पेन बोल देते हैं। एक कॉलिक होता है वो गाइज हॉर्सेस के अंदर बोला जाता है, वो एक एब्डोमिनल पेन ही होता है जो घोड़ों के अंदर होता है, लेकिन गाइज इसका जो पेन होता है वो अलग होता है। तो गाइज अगर आप raw chicken अपने डॉग को दे रहे हो, आपके डॉग में क्या होगा, जो एबनॉर्मल एक मूवमेंट आपको देखने को मिलेगी एब्डोमिनल कैविटी की, यानी बेसिकली जिसको हम लार्ज एनिमल की अगर बात करें तो बोलते हैं ना पेट चलना, तो वो ऐसी सिचुएशन आ जाती है आपके डॉग के अंदर। तो ये एक गंभीर एक समस्या है, इसको ठीक करना भी मुश्किल हो जाता है अगर ये क्रॉनिक सिचुएशन में चला जाए तो। तो गाइस अब मैं बताता हूँ इसके बेनिफिट्स क्या हैं, यानी बेसिकली फ़ायदे क्या हैं। सबसे मेन इंपॉर्टेंट बेनिफिट ये है, आपके डॉग में प्रोटीन कंटेंट अच्छे से जाएगा। बट गाइज हमें बेनिफिट से ज़्यादा डिसएडवांटेज को फॉलो करना है, इसलिए हमें अपने डॉग को डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में हमको जो raw chicken है वो बिल्कुल भी नहीं देना, आपको बॉइल्ड ही देना है। प्रॉब्लम्स हो सकती हैं अगर आप रो दोगे, बट आप बॉयल दे रहे हो तो आपका डॉग बच जाएगा। तो गाइस आज की जो वीडियो है वो एक छोटी सी एक टॉपिक के ऊपर है, लेकिन इतना इंपॉर्टेंट है, अगर आपने इस वीडियो को देखा होगा तो आप समझ जाओगे कि मुझे अपने डॉग को ये देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। तो guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. और गाइस हमारे वीडियोस को आप शेयर जरूर करें अगर आप अपने डॉग से प्यार करते हो। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।